Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. आज हम बात करेंगे थर्ड क्वेश्चन की, ठीक है, जो कि हम पढ़ रहे हैं आपके short answer type question. Short answer type question ये हम पढ़ रहे हैं। लॉन्ग जितने भी क्वेश्चन थे आपके, लॉन्ग क्वेश्चन थे वो हमने सभी कर लिए हैं, ठीक है। अगर आपने नहीं देखे तो प्लीज़ पीछे वाले जो वीडियो आपको दे रखे हैं इनसे पहले Paper Hacker डाल के आप देख सकते हैं। Bsc पार्ट वन के लिए, सेमेस्टर वन के लिए सभी हमने क्वेश्चन, लॉन्ग क्वेश्चन करा दिए, ठीक है। अब हम बात करेंगे आपके शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन की, जिसमें हमने दो क्वेश्चन कर लिए। आज हम बात करेंगे थर्ड क्वेश्चन की, ठीक है। और यदि आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही पास में लगे बेल आइकन को दबा दीजिए, जिससे कि आपको सभी नोटिफिकेशन मिलते रहे। जैसे हम कोई नया अपडेट लेकर आते हैं तो सबसे पहले जानकारी उसकी आपको प्राप्त हो जाए, ठीक है। तो आज हम बात करेंगे थर्ड क्वेश्चन की। कह रहा है जालक ऊर्जा को समझाइए, यानी कि लैटिस एनर्जी। कह रहा है एक्सप्लेन लैटिस एनर्जी। तो बताना कि जालक ऊर्जा क्या होती है, ठीक है। जालक ऊर्जा क्या होती है, कह रहा है जालक ऊर्जा पर टिप्पणी लिखी है। इस तरह से आपको ये क्वेश्चन पूछ सकता है। Write a short note on lattice energy, ठीक। तो ये आपका हो गया क्वेश्चन। तो सबसे पहले अगर हम बात करें लैटिस एनर्जी की, तो ये जानना होगा आपको कि जो लैटिस एनर्जी है वो होती क्या है, ठीक है। तो कह रहा है लैटिस एनर्जी यानी कि जालक ऊर्जा। कह रहा है किसी एक अणुक गैसीय धनायन तथा ऋणायन को आपस में रिएक्ट कराते हैं तो एक क्रिस्टल का निर्माण होता है और उससे निकलने वाली ऊर्जा को हम क्या कहते हैं, जालक ऊर्जा कहते हैं। तो यहाँ पर देखो क्या लिख कह रहा है, कह रहा है कि किसी एक अणुक गैसीय धनायन तथा ऋणायन को, मान लो ये क्या हमारे एक अणुक गैसीय धनायन है और ये क्या हमारे एक अणुक गैसीय ऋणायन है। जब हम इनको आपस में रिएक्ट कराते हैं यानी कि अभिक्रिया कराते हैं तो इनका क्या बन जाता है, एम एक्स, ठीक है। और इस समय कुछ ऊर्जा निकलती है, क्या निकलती है, कुछ एनर्जी निकलती है। उसी एनर्जी को हम क्या कहते हैं, लैटिस एनर्जी कहते हैं। क्या कहते हैं, लैटिस एनर्जी कहते हैं, ठीक है। क्रिस्टल का निर्माण, ये क्रिस्टल बन गया आपका, क्रिस्टल के साथ कुछ ऊर्जा निकली होगी, उस उसी ऊर्जा को हम क्या कहते हैं, लैटिस एनर्जी कहते हैं, ठीक है। तो देखो यहाँ पर जैसे ये आपको रिएक्शन दे रखी है, ये आपका कोई धनायन है, गैसीय धनायन है, ठीक है। तो ये आपका क्या है, गैसीय ऋणायन है। ये दोनों आपस में अभिक्रिया करके क्या बना लेते हैं, एम एक्स, ठीक है, जो कि कैसा होगा आपका, सॉलिड होगा, प्लस कुछ ऊर्जा निकलेगी, इसी को हम कहते हैं लैटिस एनर्जी, ठीक है, यानी कि जालक ऊर्जा। क्या कहते हैं, जालक ऊर्जा, ठीक है। तो जो जितनी ऊर्जा मुक्त होती है वही क्या कहलाती है आपकी जालक ऊर्जा। या हम जालक ऊर्जा को कुछ निम्न प्रकार से भी परिभाषित कर सकते हैं, जैसे कि आप देख पा रहे हैं, कह रहा है एक ग्राम ठोस अणु को, कोई एक ग्राम आपका ठोस अणु है, ठीक है, सॉलिड, मान लो ये क्या है आपका सॉलिड अणु, ये ले लिया मैंने एम एक्स लिख लो, ये आपका कैसा सॉलिड, कैसा मॉलिक्यूल है, क्या है, मॉलिक्यूल, मॉलिक्यूल है, तो यहाँ पर दो एटम होंगे, ठीक है।
आयनन, आयन में परिवर्तित करने के लिए जितनी ऊर्जा की आवश्यकता होती है वो उसकी जालक ऊर्जा कहलाती है। या हम ये कह सकते हैं कि कोई हमारे पास एक ग्राम ठोस अणु है, क्या है, एक ग्राम हमारे पास ठोस अणु है, ठीक है, उसको हम आयन में कन्वर्ट करें, किसमें कन्वर्ट करें, आयन में कन्वर्ट करें, तो इसको आयन में कन्वर्ट करने के लिए जितनी हमें ऊर्जा यहाँ पर देनी पड़ेगी, ठीक है, जितनी ऊर्जा हमें यहाँ देनी पड़ेगी वही ऊर्जा क्या कहलाएगी, लैटिस एनर्जी कहलाएगी, ठीक है। मान लो ये एम एक्स क्या है आपका, एक ठोस अणु है, क्या है, एक ठोस अणु है, ठीक है, प्लस इसको हमने यू ऊर्जा दे दी, क्या कर दिया, यू ऊर्जा दे दी, जिससे कि ये अपने आयनों में टूट जाएगा। तो ये अपने आयनों में टूट के क्या बना रहा है, एम प्लस और एक्स माइनस, ये दो प्रकार के आयनों में टूट रहा है, ठीक है। तो तोड़ने में यू ऊर्जा खर्च हुई, तो इसी ऊर्जा को क्या कह दिया इन्होंने, जालक ऊर्जा, क्या कह दिया है, जालक ऊर्जा, ठीक है, ध्यान रहेगा। या तो क्रिस्टल जालक बनने में जितनी ऊर्जा की आवश्यकता होगी, वो सॉरी क्रिस्टल जालक बनेगा उस समय जितनी ऊर्जा मुक्त होगी उसे हम कहेंगे जालक ऊर्जा। या हम कह सकते हैं कि कोई हमारे पास ठोस अणु है, उसको आयन में परिवर्तित करने के लिए हमें जितनी ऊर्जा की आवश्यकता होगी वही उसकी क्या, क्या कहलाएगी, जालक ऊर्जा कहलाएगी, ठीक है। ये आपको दो प्रकार से आप जो है इसको लिख सकते हैं। अनुप्रयोग की अगर हम बात करें तो इसके कुछ एप्लीकेशंस भी होते हैं। नंबर एक कह रहा है इलेक्ट्रॉन एफिनिटी को ज्ञात करने में इसका प्रयोग, इलेक्ट्रॉन बंधुता क्या होता है, इलेक्ट्रॉन बंधुता को ज्ञात करने में इसका प्रयोग किया जाता है। कह रहा है निर्माण ऊष्मा को ज्ञात करने में, यानी कि किसी चीज़ का निर्माण होता है तो उसमें ऊर्जा कितनी खर्च हुई है या कितनी ऊर्जा हमें देनी पड़ी है या कितनी ऊर्जा मुक्त हुई है, तो उस ऊर्जा को भी ज्ञात करने में इसका प्रयोग किया जाता है, ठीक है। आई होप कि आपको समझ में आया होगा अच्छे से। और आ, अगले वीडियो में हम लेकर आएंगे आपके लिए फोर्थ क्वेश्चन, अगर होगा तो, वरना हम सेकंड यूनिट की बात करेंगे, ठीक है। यूनिट अपना सेकंड लेके आएंगे, ठीक है, यूनिट सेकंड, ठीक, शॉर्ट आंसर टाइप की बात करेंगे यहाँ पर, ठीक है।